Hello students, you are most welcome to our channel English Urdu tutorial. So students, हम लोग पिछले वीडियोस में Chapter-23 यानी कि Trigonometric Ratios and Trigonometric Identities के लेटेस्ट वर्कआउट 23.3 के Math No 1 से लेकर 9 नंबर तक सॉल्व कर चुके थे। तो इस वीडियो में हम लोग 10 नंबर से सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे, जो कि ऐसे है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले 10 नंबर के एक नंबर मैथ को पढ़ते हैं। If r cos theta equal to two root three, r sin theta equal to 2 and 0 degree less than theta less than 90 degree, then let us determine the value of both r and theta. तो बोलता है कि अगर r cos theta equal to 2 root 3 हो और r sin theta equal to 2 हो and 0 degree less than theta हो और theta less than 90 degree हो, तो हम लोग क्या करना है, r और थीटा की वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो बहुत ही ईजी है। कितना नंबर, 10 नंबर के, 10 नंबर के 1 नंबर, ठीक है। क्या है, r cos theta equal to two root three, तो r cos theta equal to two root three, ठीक है। और क्या है, r sin theta equal to 2, तो r sin theta equal to 2, ठीक है। तो देखिए हम लोग इसको थोड़ा सा सॉल्व कर सकते हैं और मतलब हम लोग कॉस थीटा और साइन थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। और cos theta, cos theta, cos theta equal to क्या हो जाएगा, ये आर नीचे आ जाएंगे, यानी कि two root three by R हो जाएगा। कॉस थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, two root three, two root three by R. तो उसी तरह से इधर साइन थीटा को रख लेंगे, साइन थीटा को रख लेंगे तो ये आर नीचे आ जाएंगे, यानी कि टू बाई आर हो जाएगा, ठीक है। तो साइन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू बाई आर, और कॉस थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, two root three by R, ठीक है। तो हम लोग को देखना है कि हम लोग को क्या दिया है, साइन थीटा, मतलब हम लोग के पास क्या है, साइन थीटा है और साइन थीटा है और कॉस थीटा है, ठीक है। साइन थीटा है और कॉस थीटा है, तो क्या साइन थीटा और कॉस थीटा को लेकर के कोई आइडेंटिटी है? तो साइन थीटा और कॉस थीटा को लेके आइडेंटिटी है। क्या आइडेंटिटी है, sine square theta plus cos square theta equal to 1, ठीक है। Sine square theta plus cos square theta equal to 1। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं we know sine square theta plus cos square theta equal to 1, ठीक है। सबसे पहले हम लोग क्या, क्या देखना है कि साइन थीटा और कॉस थीटा को लेकर के कोई आइडेंटिटी है कि नहीं। तो साइन थीटा और कॉस थीटा को लेकर के आइडेंटिटी है। क्या आइडेंटिटी है, sine square theta plus cos square theta equal to 1। तो हम लोग लिखेंगे we know sine square theta plus cos, cos square theta equal to 1, ठीक है। तो और साइन स्क्वायर थीटा, तो साइन थीटा इक्वल टू क्या है, टू बाई आर, तो टू बाई आर स्क्वायर है तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर, प्लस है तो plus cos square theta, cos theta equal to क्या है, two root three by R, तो two root three by R, square है तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर इक्वल टू क्या है, 1, तो 1, ठीक है।
और टू का स्क्वायर फोर, आर का स्क्वायर आर स्क्वायर प्लस है तो प्लस टू का स्क्वायर फोर, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री। हम लोग जानते हैं कि root three into root three यानी रूट थ्री का square root three into root three, root three into root three क्या होगा, root three into root three three होगा। तो टू का स्क्वायर फोर और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, फोर थ्री क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। तो ऊपर क्या होगा ट्वेल्व और नीचे आर स्क्वायर का आर स्क्वायर इक्वल टू क्या है वन है तो वन, ठीक है। और एलसीएम क्या मिलेगा हम लोग को, देखिए आर स्क्वायर और आर स्क्वायर का एलसीएम आर स्क्वायर होगा, ठीक है। तो आर स्क्वायर को आर स्क्वायर से डिवाइड करना है, आर स्क्वायर को आर स्क्वायर से डिवाइड करने से क्या मिलेगा, वन मिलेगा। तो वन को क्या करना है, फोर ऊपर वाले नंबर से गुना करना है, ऊपर क्या है फोर, तो फोर वन से क्या होगा फोर, प्लस है तो प्लस आर स्क्वायर को आर स्क्वायर से डिवाइड करना है, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर को डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा वन, वन से क्या करना है ऊपर वाले नंबर को गुना करना है, जो भी मिलेगा ऊपर वाले नंबर से गुना करना है। तो ऊपर क्या है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व वन से क्या हो जाएगा ट्वेल्व इक्वल टू क्या है वन, तो वन, ठीक है। और फोर प्लस ट्वेल्व कितना हो जाएगा सिक्सटीन, तो सिक्सटीन बाई क्या होगा आर स्क्वायर इक्वल टू क्या है वन, तो वन। और यहाँ पे नीचे कुछ नहीं है तो इसका मतलब वन है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, इधर से गुना करने से आर स्क्वायर मिलेगा, आर स्क्वायर को वन से गुना करेंगे तो आर स्क्वायर मिलेगा, और इधर से सिक्सटीन वन से क्या हुआ सिक्सटीन, ठीक है। और आर, आर के ऊपर से स्क्वायर हटाएंगे तो रूट ओवर हो जाएगा, रूट ओवर कितना हो जाएगा सिक्सटीन, ठीक है। स्क्वायर हटाने से इधर रूट चढ़ जाएगा, कितना हो जाएगा रूट सिक्सटीन, ठीक है। तो therefore, therefore R equal to क्या हो जाएगा फोर। तो जिसको स्क्वायर रूट निकालना नहीं आता है कि रूट सिक्सटीन का फोर कैसे हो गया, यहाँ पे देखिए रूट सिक्सटीन है तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सबसे पहले सिक्सटीन का फैक्टर करेंगे, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, कितना फोर मिला हम लोग को दो फोर, यानी कि रूट सिक्सटीन को हम लोग, हम लोग लिख सकते हैं फोर इंटू फोर में, ठीक है। फोर फोर से क्या हुआ सिक्सटीन, तो रूट फोर को हम लोग फोर इंटू फोर में लिख सकते हैं, तो रूट का मतलब होता है हाफ, ठीक है। तो इसका मतलब कितना यहाँ पे फोर है, चार फोर है, सॉरी दो फोर है, चार इंटू चार कितना फोर है, दो फोर है, रूट का मतलब होता है आधा, ठीक है। तो दो फोर में से एक फोर मिलेगा हम लोग को, ठीक है। तो कितना मिलेगा एक फोर, क्यों, क्योंकि रूट का मतलब क्या होता है आधा। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, रूट सिक्सटीन है तो सिक्सटीन का फैक्टर करेंगे तो क्या मिलेगा फोर फोर या सिक्सटीन, यानी कि फोर इंटू फोर मिलेगा। तो रूट सिक्सटीन को हम लोग क्या करेंगे, रूट सिक्सटीन को हम लोग फोर इंटू फोर में लिखेंगे, तो रूट का मतलब होता है क्या आधा, तो इसका मतलब दो फोर है तो दो फोर में से क्या मिलेगा एक फोर मिलेगा, तो रूट सिक्सटीन कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा, ठीक है। तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा फोर, ठीक है, क्योंकि रूट सिक्सटीन क्या होगा फोर होगा, ठीक है। तो हम लोग को आर की वैल्यू मिल गई, आर इक्वल टू क्या होगा फोर, ठीक है। अब हम लोग क्या करना है, अब हम लोग को थीटा की वैल्यू निकालना है। तो देखिए हम लोग के पास है sine theta equal to two by R, तो हम लोग लिखेंगे now sine theta equal to two by R, ठीक है। आर इक्वल टू क्या फोर, तो यहाँ पे फोर लिखेंगे, क्योंकि आर इक्वल टू क्या है फोर, तो आर, आर के जगह हम लोग क्या लिखेंगे फोर, तो लिखेंगे और sine theta equal to two by R equal to क्या है फोर, तो आर के जगह क्या लिखेंगे फोर, यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग क्योंकि आर इक्वल टू क्या है फोर है, ठीक है। और sine theta equal to two one जा टू, टू टू जा फोर, क्या मिलेगा वन बाई टू, ठीक है। तो और साइन थीटा, इधर साइन थीटा है तो हम लोग को इधर भी साइन थीटा लाना है, ठीक है। हम लोग को क्या करना है, थीटा की वैल्यू निकालना है। तो साइन कितने डिग्री की वैल्यू वन बाई टू है, साइन, साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू क्या है वन बाई टू है। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं वन बाई टू के जगह साइन थर्टी डिग्री, क्यों, क्योंकि साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू क्या है वन बाई टू है, ठीक है। तो थीटा इक्वल टू क्या मिल जाएगा हम लोगों को, थीटा इक्वल टू क्या मिल जाएगा थर्टी डिग्री, तो देयरफॉर थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा थर्टी डिग्री, थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा थर्टी डिग्री, ठीक है। तो हम लोग लिख सकते हैं therefore the value, value of R is equal to four and theta equal to thirty degree, ये हो जाएगा क्या आंसर, ठीक है। तो अगर समझने में किसी किस्म के प्रॉब्लम हो तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट में बताएं कि वीडियो कैसी लगी। तो अब आइए टेन नंबर के दो नंबर मैथ को पढ़ते हैं। तो देखिए टेन नंबर के दो नंबर मैथ को हम लोग को अच्छे से समझना है, ठीक है। तो चलिए टेन नंबर के दो नंबर मैथ को पढ़ते हैं। If sine A plus sine B equal to two where zero degree less than equal to A less than equal to ninety degree and zero degree less than equal to B less than equal to ninety degree, then let us find out the value of cos A plus cos B। तो बोलता है कि अगर sine A plus sine B equal to two हो, वेयर मतलब जहां zero degree less than equal to A और A less than equal to क्या नाइन्टी डिग्री हो, and zero degree less than equal to B और B less than equal to क्या नाइन्टी डिग्री हो, तो हम लोग क्या करना है cos A plus cos B की वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो देखिए sine A plus sine B equal to क्या है टू है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को जानना है कि साइन थीटा की वैल्यू क्या एक से ज़्यादा हो सकती है। तो देखिए मैंने पिछले वीडियोस में आप लोगों को बताया था कि साइन थीटा की वैल्यू कभी भी एक से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं, साइन थीटा की वैल्यू कभी भी एक से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि sine theta, sine theta equal to क्या होता है, साइन थीटा इक्वल टू होता है perpendicular by hypotenuse. Sine theta equal to क्या होता है परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस। तो किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में परपेंडिकुलर लंबी साइड होते हैं या हाइपोटेनियस। तो आप लोग बोलेंगे कि सर हाइपोटेनियस सबसे लंबी साइड होते हैं, तो मान लीजिए कि हाइपोटेनियस जो है फाइव है और परपेंडिकुलर जो है, परपेंडिकुलर जो है मान लीजिए कि वो थ्री यूनिट्स है, ठीक है। हाइपोटेनस को मान लेंगे फाइव यूनिट है और हाइपोटेनस मान लेंगे कि फाइव यूनिट है और परपेंडिकुलर मान, मान लेंगे कि थ्री यूनिट है। तो अगर परपेंडिकुलर थ्री यूनिट्स हो और हाइपोटेनस फाइव यूनिट्स हो तो फाइव थ्री को फाइव से डिवाइड करना है। इसकी वैल्यू निकालने के लिए, साइन थीटा की वैल्यू निकालने के लिए थ्री से फाइव, थ्री को फाइव से डिवाइड करेंगे, थ्री को फाइव से डिवाइड करेंगे तो फाइव वन फाइव तो होगा नहीं, तो पॉइंट लेंगे, पॉइंट लेने के लिए क्या हो जाएगा जीरो, तो फाइव सिक्स क्या हो जाएगा थर्टी, तो थर्टी क्या मिलेगा जीरो जीरो, तो यहाँ पे पॉइंट के बाद एक ही डिजिट मिला तो इसका मतलब हम लोग जीरो ले सकते हैं, ठीक है। तो इस पॉइंट के पहले कुछ नहीं है तो इसका मतलब जीरो होगा, ठीक है। तो जीरो पॉइंट सिक्स जीरो क्या एक से ज़्यादा है? तो आप लोग बोलेंगे कि नहीं सर, जीरो पॉइंट सिक्स जीरो एक से बड़ा नहीं है, एक से छोटा है। तो इसीलिए मैंने आप लोगों को बोला था कि साइन थीटा की वैल्यू जो है, साइन थीटा की वैल्यू एक से ज़्यादा नहीं होते हैं, मतलब एक से बड़ा नहीं होता है। The value of sine theta can not be greater than one, sine theta की वैल्यू एक से ज़्यादा या एक से बड़ा जो है नहीं होते हैं, ठीक है। साइन थीटा की वैल्यू एक से बड़ा एक से ज़्यादा नहीं होती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे हम लोग को साइन थीटा की वैल्यू कितनी मिल गई, zero point six zero. Sine theta equal to क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर को मान लिए कि थ्री यूनिट्स और हाइपोटेनस को मान लिए कि फाइव यूनिट्स, तो इस इसको अगर डिवाइड करेंगे तो हम लोग को क्या मिलेगा जीरो पॉइंट सिक्स जीरो। तो साइन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स जीरो। तो जीरो पॉइंट सिक्स जीरो क्या एक से ज़्यादा है? तो आप लोग बोलेंगे कि जीरो पॉइंट सिक्स जीरो एक से ज़्यादा नहीं है, तो इसका मतलब ये एक से कम है। तो इसलिए मैंने बताया था कि साइन थीटा की वैल्यू जो है एक से ज़्यादा नहीं होती है, the value of sine theta can not be greater than one, ठीक है। तो अब बात आप लोगों को समझ में आ गई कि साइन थीटा की वैल्यू एक से ज़्यादा नहीं हो सकती है, ठीक है। और जब साइन थीटा की वैल्यू एक से ज़्यादा नहीं हो सकती है तो कॉस थीटा की वैल्यू भी एक से ज़्यादा नहीं हो सकती है। क्यों? क्योंकि कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, बेस बाय हाइपोटेनस। और किसी भी आ, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में बेस छोटा होता है, मान लीजिए कि बेस यहाँ पे भी बेस मान लीजिए कि थ्री यूनिट हो और बेस मान लीजिए कि थ्री यूनिट है और हाइपोटेनस बड़े होते हैं, सबसे लंबी साइड होते हैं, हाइपोटेनस मान लीजिए कि फाइव यूनिट है, तो इसको भी डिवाइड करेंगे तो हम लोग क्या मिलेगा six zero point six zero मिलेगा। तो ये तो एक से ज़्यादा नहीं होगा, तो इसका मतलब कॉस थीटा की वैल्यू भी कॉस थीटा की वैल्यू भी एक से ज़्यादा नहीं नहीं हो सकते हैं। The value of cos theta can not be greater than one, इसका मतलब साइन थीटा की वैल्यू भी एक से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं, कॉस थीटा की वैल्यू भी एक से ज़्यादा नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि sine theta equal to perpendicular by hypotenuse होता है। तो इसको अगर हम लोग डिवाइड करेंगे, परपेंडिकुलर को अगर थ्री मानेंगे और हाइपोटेनस को फाइव मानेंगे तो डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा जीरो पॉइंट सिक्स जीरो। तो ये zero point zero point six zero एक से ज़्यादा नहीं है, ठीक है। इसका मतलब साइन थीटा की वैल्यू एक से ज़्यादा नहीं हो सकते। और कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, बेस बाय हाइपोटेनस। तो किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनस लंबी साइड होता है और बेस हाइपोटेनस से छोटे साइड होते हैं, ठीक है, मतलब हाइपो बेस की लंबाई हाइपोटेनस से कम होती है। तो मान लीजिए बेस है थ्री यूनिट्स और हाइपोटेनस है फाइव यूनिट, तो इसको अगर डिवाइड करेंगे तो ये क्या मिलेगा जीरो पॉइंट सिक्स जीरो। तो तो कॉस थीटा की वैल्यू भी एक से ज़्यादा हम लोग को नहीं मिलेगी, तो साइन थीटा की वैल्यू भी एक से ज़्यादा नहीं मिलेगी और कॉस थीटा की वैल्यू भी एक से ज़्यादा नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इसलिए हम लोग बोल सकते हैं the value of sine theta can not be greater than one, यानी कि साइन थीटा की वैल्यू एक से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं, and the value of cos theta also can not be greater than one, और कॉस कॉस थीटा की वैल्यू भी एक से ज़्यादा नहीं हो सकते। तो इसका मतलब साइन ए की वैल्यू कितनी होगी वन। देखिए थीटा की जगह क्या है ए है, तो इसका मतलब साइन ए की वैल्यू कितनी होगी वन और साइन बी की वैल्यू कितनी होगी वन, क्योंकि साइन थीटा की वैल्यू कभी भी एक से ज़्यादा नहीं हो सकती है, ठीक है। The value of sine theta can not be greater than one, ठीक है। तो साइन ए की वैल्यू क्या होगी, साइन ए की वैल्यू यानी साइन थीटा की जगह क्या है साइन ए, तो साइन ए की वैल्यू कितनी होगी वन, और साइन बी की वैल्यू थीटा की जगह क्या है बी, तो साइन बी की वैल्यू भी क्या होगी वन।
तो वन प्लस वन क्या हो जाएगा? टू।
तो हम लोग लिख सकते हैं टेन नंबर के दो नंबर, ठीक है, sine A plus sine B equal to क्या है टू, ठीक है। तो हम लोग लिख सकते हैं therefore sine A equal to one, क्यों, क्योंकि क्योंकि साइन थीटा की वैल्यू जो है एक से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं। हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे the value of sine theta can not be greater than one, ठीक है। तो साइन ए इक्वल टू क्या हो जाएगा वन, और sine B and sine B, sine B equal to क्या हो जाएगा, साइन बी इक्वल टू क्या हो जाएगा equal to one, sine B भी इक्वल टू क्या होगा वन, थीटा की जगह क्या है बी, तो साइन बी यानी sine theta equal to sine theta की वैल्यू एक से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं, तो साइन बी है तो साइन बी लिखेंगे, sine B equal to one, ठीक है। क्यों, क्योंकि साइन थीटा की वैल्यू कभी भी एक से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो साइन ए अगर वन हो, साइन बी अगर वन हो तो one plus one, sine B sine A अगर वन हो और साइन बी भी अगर वन हो तो वन प्लस वन क्या हो जाएगा टू। तो देखिए ये क्वेश्चन इधर भी टू हम लोग को मिलेगा इस क्वेश्चन में, इधर भी टू, तो इसका मतलब ये सही है, ठीक है। तो साइन ए इक्वल टू क्या होगा वन और साइन बी भी इक्वल टू क्या होगा वन, ठीक है। तो इस मैथ में तो कॉस नहीं है, मैंने जो यहाँ पे कॉस बताया कि कॉस थीटा की वैल्यू भी एक से ज़्यादा नहीं हो नहीं होती है, ठीक है। तो अगर कॉस लेके आए cos A plus cos B equal to two, तो आप लोगों को कॉस ए की वैल्यू क्या मानना है वन और कॉस बी की वैल्यू क्या मानना है वन, ठीक है। मतलब कॉस ए इक्वल टू क्या हो जाएगा वन और कॉस बी भी कॉस बी भी इक्वल टू क्या होगा वन, ठीक है, अगर कॉस लेके आए, ठीक है। तो साइन ए इक्वल टू क्या हो गया वन और साइन बी इक्वल टू क्या हो गया one, sine A sine theta की वैल्यू कभी भी एक से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब साइन ए इक्वल टू क्या होगा वन और साइन बी भी साइन बी भी क्या होगा वन, तो वन प्लस वन क्या होगा टू, ठीक है। तो इसका मतलब ये सही है, ठीक है। तो साइन ए इक्वल टू क्या है वन, तो देखिए इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं।
और sine A equal to sine कितने डिग्री की वैल्यू वन है, तो साइन 90 डिग्री की वैल्यू वन है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग साइन 90 डिग्री, ठीक है। यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम लोग, साइन 90 डिग्री, तो, तो ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए इक्वल टू 90 डिग्री, तो देयरफॉर ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, 90 डिग्री। उसी तरह से यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो और यहाँ पे और साइन बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो साइन बी इक्वल टू क्या है, वन है, तो साइन कितने डिग्री की वैल्यू वन है, तो साइन 90 डिग्री की वैल्यू वन है। साइन 90 डिग्री की वैल्यू, साइन 90 डिग्री की वैल्यू क्या है, साइन 90 डिग्री की वैल्यू वन है, तो वन के जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, साइन 90 डिग्री, तो देयरफॉर बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, बी इक्वल टू हो जाएगा 90 डिग्री, बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, 90 डिग्री, ठीक है। ए इक्वल टू 90 डिग्री हो जाएगा और बी इक्वल टू बी क्या हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। हम लोग क्या करना है, हम लोग को cos A plus cos B की वैल्यू निकालना है, तो हम लोग लिख सकते हैं now cos A plus cos B, तो, तो equal to cos A, cos A, cos A की वैल्यू कितनी है, मतलब ए इक्वल टू क्या है, 90 डिग्री, तो कॉस ए के जगह, ए के जगह क्या लिखेंगे, ए के जगह लिखेंगे 90 डिग्री, प्लस है तो plus, cos B, B equal to क्या है, 90 डिग्री, तो बी के जगह हम लोग क्या लिखेंगे, कॉस लिखेंगे, बी के जगह क्या लिखेंगे, बी के जगह 90 डिग्री, ठीक है। ए, ए इक्वल टू क्या है, 90 डिग्री, तो 90 डिग्री, बी की वैल्यू क्या है, मतलब बी इक्वल टू क्या है, 90 डिग्री, तो कॉस बी के जगह क्या लिखेंगे, 90 डिग्री। तो हम लोग जानते हैं कि कॉस 90 डिग्री की वैल्यू जीरो यानी रसगुल्ला, ठीक है, कॉस 90 डिग्री की वैल्यू जीरो, ठीक है, तो जीरो प्लस है तो plus cos, cos nine, ninety degree की वैल्यू, कॉस 90 डिग्री की वैल्यू जीरो, तो जीरो, ठीक है, कॉस 90 डिग्री की वैल्यू जीरो यानी कि रसगुल्ला, तो, तो रसगुल्ला बैठा देंगे, ठीक है। और कॉस 90 डिग्री की वैल्यू क्या होते हैं, जीरो, तो जीरो, ठीक है, कॉस 90 डिग्री की वैल्यू जीरो प्लस तो प्लस, कॉस 90 डिग्री की वैल्यू जीरो तो जीरो, तो जीरो प्लस जीरो क्या होगा, जीरो प्लस जीरो जीरो ही होगा, जीरो प्लस जीरो जीरो होगा, यानी कि cos A plus cos B equal to क्या हो जाएगा, जीरो, ये हो जाएगा क्या आंसर, ठीक है। तो फिर से एक बार समझिए, देखिए ए इक्वल टू क्या है, 90 डिग्री, और बी इक्वल टू क्या है, 90 डिग्री, ठीक है। हम लोग क्या करना है, cos A plus cos B की वैल्यू निकालना है, तो cos A plus cos B, A equal to क्या है, 90 डिग्री, तो कॉस 90 डिग्री लिखेंगे, ए की जगह 90 डिग्री प्लस है तो प्लस, ठीक है, cos B, B equal to क्या है, 90 डिग्री, तो कॉस बी की जगह क्या लिखेंगे, बी की जगह 90 डिग्री लिखेंगे, तो कॉस 90 डिग्री की वैल्यू जीरो प्लस है तो प्लस, कॉस 90 डिग्री की वैल्यू, कॉस 90 डिग्री की वैल्यू जीरो तो जीरो, ठीक है, जीरो प्लस जीरो क्या होगा, जीरो ही होगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा आंसर, यानी कि cos A plus cos B equal to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है, cos A plus cos B की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो, ठीक है।
तो अब आइए टेन नंबर के तीन नंबर मैथ को पढ़ते हैं। क्या है, if zero degree less than theta less than ninety degree then let us calculate the least value of nine tan square theta plus four cot square theta. तो यहाँ पे बोल रहा है कि अगर zero degree less than theta हो और थीटा लेस देन नाइन्टी डिग्री हो तो हम लोग क्या करना है, हम लोगों को nine tan square theta plus cot four square theta की थीटा की सबसे छोटी वैल्यू यानी सबसे कम वैल्यू निकालना है, ठीक है। जिस तरह से हम लोग नाइन नंबर के बी जो कि ट्रू फॉल्स है, ठीक है, सॉल्व किए थे पिछले वीडियो में, ठीक है, यानी कि पार्ट फाइव में अगर नहीं देखे तो आप लोग देख सकते हैं कि if zero degree less than equal to alpha less than 90 degree then the least value of sec square alpha plus cos square alpha is 2। तो बोलता है कि अगर zero degree less than equal to alpha हो और अल्फा लेस देन 90 डिग्री हो तो sec square alpha plus cos square alpha की सबसे कम वैल्यू जो है, सबसे छोटी वैल्यू जो है टू है। तो इस मैथ को जब हम लोग सॉल्व किए थे पिछले वीडियो में तो ये ट्रू था, मतलब sec square alpha plus cos square alpha की सबसे छोटी वैल्यू जो है वो टू ही है, ठीक है। जब हम लोग सॉल्व किए थे तो देखे थे कि sec square alpha plus cos square alpha की सबसे छोटी वैल्यू जो है टू ही है, ठीक है। तो इस मैथ को जिस तरह से सॉल्व किए थे उसी तरह से हम लोग टेन नंबर के दो नंबर टेन नंबर के तीन नंबर मैथ को भी सॉल्व करके देखेंगे कि nine tan square theta plus four cot square theta की सबसे छोटी वैल्यू, सबसे कम वैल्यू क्या है, ठीक है। तो इस मैथ में हम लोग कौन सा फॉर्मूला अप्लाई किए थे, इस मैथ में, इस मैथ में हम लोग अप्लाई किए थे कि A square plus B square का दो फॉर्मूला होता है, एक होता है A plus B whole square minus two A B और एक होता है A minus B whole square plus two A B. क्या होता है, एक होता है A square plus B square का दो फॉर्मूला होता है, एक होता है A plus B whole square minus two A B और एक होता है A minus B whole square plus two A B. तो हम लोग सेकंड नंबर फॉर्मूला को अप्लाई किए थे, ठीक है। तो हम लोग इस तरह के मैथ को सॉल्व करने के लिए सेकंड नंबर फॉर्मूला को जो है A square plus B square के सेकंड नंबर फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे, ठीक है। इस मैथ को सॉल्व करने के लिए, इस तरह के मैथ को सॉल्व करने के लिए जिसमें लिस्ट वैल्यू निकालने बोलेंगे उस मैथ को हम लोग जो है सेकंड नंबर फॉर्मूला से सॉल्व करेंगे, ठीक है। मतलब second number A square plus B square के सेकंड नंबर फॉर्मूला को अप्लाई करके सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो हम लोग को देखना है कि nine tan square theta plus cot four square theta की सबसे छोटी वैल्यू क्या हो सकती है, ठीक है। तो देखिए हम लोग लिख सकते हैं कितना नंबर, टेन नंबर के तीन नंबर, ठीक है। क्या है, nine tan square theta plus four cot square theta, nine tan square theta plus four cot square theta, ठीक है। तो देखिए हम लोग नाइन को लिख सकते हैं three tan theta whole square, three का स्क्वायर नाइन होगा, टेन थीटा का स्क्वायर टेन स्क्वायर थीटा होगा, ठीक है, प्लस है तो प्लस मतलब नाइन टेन स्क्वायर थीटा को हम लोग लिख सकते हैं three tan theta whole square, ठीक है, और two four cot square theta है तो two cot theta whole square में लिख सकते हैं, है ना। टू टू का स्क्वायर क्या होगा फोर, कॉट थीटा का स्क्वायर कॉट स्क्वायर थीटा होगा, ठीक है। तो अब देखिए ए स्क्वायर ये हो जाएगा ए और ये हो जाएगा बी, ये हो जाएगा ए, ये हो जाएगा बी, तो A square plus B square, तो A square plus B square क्या हम लोग क्या करेंगे, सेकंड नंबर फार्मूला जो है सेकंड फार्मूला को अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो सेकंड फार्मूला क्या है, A square plus B square के A minus B whole square plus two A B, तो ये हो जाएगा ए और ये हो जाएगा बी, तो A minus B two cot हो जाएगा B, A minus B whole square plus two A three tan theta A B two cot theta, ठीक है, A minus B whole square plus two A two A B, B क्या है टू कॉट थीटा, तो टू कॉट थीटा, ठीक है, तो equal to three tan theta minus two cot theta whole square plus two three जा क्या हुआ सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, यानी कि twelve tan theta into cot theta, ठीक है। तो equal to equal to three tan theta minus two cot theta whole square plus twelve tan theta को हम लोग और कॉट थीटा को हम लोग काट सकते हैं, टेन थीटा और कॉट थीटा को हम लोग काट सकते हैं। कैसे काट सकते हैं देखिए, टेन थीटा का टेन थीटा और कॉट थीटा को हम लोग लिख सकते हैं वन बाई टेन थीटा में, क्योंकि टेन थीटा और कॉट थीटा क्या है रेसिप्रोकल है, ठीक है। तो टेन थीटा और टेन थीटा ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो इक्वल टू क्या मिलेगा three tan theta minus two cot theta whole square plus क्या मिलेगा प्लस ट्वेल्व वन क्या हुआ ट्वेल्व हुआ, ठीक है। तो three tan theta minus two cot theta की वैल्यू हम लोग क्या मानना है जीरो मानना है, ठीक है। तो हम लोग पिछले वीडियो में जब इस मैथ को हम लोग सॉल्व किए थे तो हम लोग sec alpha minus cos alpha alpha की वैल्यू हम लोग जीरो माने थे, तभी जो है सबसे छोटी वैल्यू हम लोग को मिली थी, ठीक है। इसका मतलब हम लोग को क्या करना है, हम लोग को three tan theta minus two cot theta की वैल्यू जीरो मानना है। जीरो मानने से ही हम लोगों को सबसे छोटी वैल्यू मिलेगी, यानी three tan theta minus two cot theta की वैल्यू हम लोग क्या मानना है जीरो मानना है, ठीक है। Three tan theta minus two cot theta की वैल्यू जीरो मानना है और जीरो मानने से ही सबसे हम लोग को छोटी वैल्यू मिलेगी, ठीक है। हम लोग इस मैथ में हम लोग देखे थे कि हम लोग जो है Sec sec alpha minus cos alpha की वैल्यू जीरो मान माने थे तभी जो है आ, तभी जो है सबसे छोटी वैल्यू मिली थी। अगर हम लोग माइनस वन मानते थे, माइनस टू मानते थे या फिर प्लस वन मानते थे, प्लस टू मानते थे sec alpha minus cos alpha की वैल्यू, तो हम लोगों को वैल्यू ज़्यादा मिलती थी। ठीक है, तो जीरो मानने से ही सबसे छोटी और सबसे कम वैल्यू हम लोगों को मिलती है। अगर जीरो नहीं मानेंगे, वन मानेंगे, प्लस में मानेंगे, माइनस में मानेंगे तो हम लोगों को वैल्यू ज़्यादा मिलेगी। ठीक है, तो हम लोग को लीस्ट वैल्यू निकालना है, तो इसकी वैल्यू क्या मानना है हम लोग को, जीरो, यानी कि three tan theta minus two cot theta की वैल्यू क्या मानना है, जीरो। तो जीरो का स्क्वायर, जीरो का स्क्वायर क्या होगा, जीरो का स्क्वायर जीरो होगा, प्लस क्या है ट्वेल्व है तो प्लस ट्वेल्व, जीरो का स्क्वायर क्या होगा जीरो, तो twelve plus zero plus twelve क्या हो जाएगा, ट्वेल्व होगा। ठीक है, हम लोग को three tan theta minus two cot theta की वैल्यू क्या मानना है जीरो, तो जीरो का स्क्वायर क्या होगा जीरो, मतलब three tan theta minus two cot theta की जगह हम लोग क्या लिखेंगे जीरो, तो जीरो का स्क्वायर क्या होगा जीरो, प्लस ट्वेल्व है तो प्लस ट्वेल्व, तो जीरो प्लस ट्वेल्व क्या हो जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा। ठीक है, अगर हम लोग three tan theta minus two cot theta की वैल्यू अगर हम लोग माइनस वन मानते हैं, अगर आप लोग सोच सकते हैं कि माइनस वन मानने से, क्योंकि जीरो से छोटा माइनस वन होता है, तो माइनस वन मानने से और भी कम, मतलब और भी छोटी वैल्यू मिल सकती है। तो माइनस वन मानने से, मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, अगर आप लोग नहीं देखे तो उस वीडियो को दे, देख लीजिएगा, आप लोगों को ज़्यादा समझ में आएगा। ठीक है, तो अगर हम लोग three tan theta minus two cot theta की वैल्यू अगर माइनस वन मानते हैं, तो देखिए माइनस वन मानने से, माइनस वन मानने से three tan theta minus two cot theta की जगह हम लोग को माइनस वन लिखना है, स्क्वायर है तो क्या हुआ स्क्वायर, ठीक है, प्लस ट्वेल्व है तो प्लस ट्वेल्व, ठीक है, तो माइनस वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, देखिए माइनस वन का स्क्वायर, इसका मतलब minus one into minus one, ठीक है, तो minus one into minus one, minus minus क्या होगा प्लस, यानी कि प्लस वन हो जाएगा, वन वन क्या हो जाएगा वन, प्लस में आ जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर का मतलब होता है minus one into minus one, ठीक है, तो माइनस माइनस क्या होगा प्लस वन वन क्या होगा वन, तो हम लोग को वन प्लस में मिल जाएगा, तो वन प्लस ये क्या है ट्वेल्व, माइनस वन का स्क्वायर वन आ जाएगा, वन प्लस क्या है ट्वेल्व, तो वन प्लस ट्वेल्व कितना मिल जाएगा हम लोग को, वन प्लस ट्वेल्व हम लोग को मिल जाएगा थर्टीन। तो देखिए वैल्यू यहाँ पे हम लोग को ज़्यादा मिल गई। तो अगर हम लोग माइनस में वन लेते हैं तो वैल्यू कम आने के बजाय ज़्यादा आ जाता है। अगर माइनस वन की जगह अगर हम लोग ले लेते हैं माइनस टू लेते हैं, अगर मान लीजिए कि three tan theta minus two cot theta की वैल्यू माइनस क्या है माइनस टू है, क्या माइनस टू है, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे माइनस टू, ठीक है, three tan theta minus two cot theta की वैल्यू मान लीजिए माइनस टू है, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे माइनस टू, स्क्वायर है तो स्क्वायर, तो minus two into minus two, minus two का स्क्वायर मतलब minus two into minus two, ठीक है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस टू टू क्या हो जाएगा फोर, यानी कि ये हो जाएगा क्या फोर, टू माइनस टू का स्क्वायर क्या आ जाएगा फोर, तो ट्वेल्व प्लस फोर कितना हो जाएगा सिक्सटीन हो जाएगा, कितना हो जाएगा सिक्सटीन। तो देखिए जितने हम लोग माइनस, जैसे जैसे हम लोग माइनस में आ रहे हैं, माइनस वन से माइनस टू में आ रहे हैं, तो हम लोग को वैल्यू ज़्यादा मिलती है। ठीक है, जैसे जैसे हम लोग माइनस में आते हैं वैल्यू हम लोग को ज़्यादा मिलती है। ठीक है, तो हम लोग जैसे जैसे माइनस में जा रहे हैं वैसे वैसे हम लोग को वैल्यू ज़्यादा मिलती है। ठीक है, तो अगर माइनस वन मानते हैं three tan theta minus two cot theta की वैल्यू अगर माइनस वन मानते हैं three tan theta minus two tan theta की वैल्यू माइनस वन मानते हैं तो three tan theta minus two tan theta की जगह क्या लिखेंगे, माइनस वन, ठीक है। स्क्वायर है तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर, प्लस ट्वेल्व है तो प्लस ट्वेल्व, तो माइनस वन का स्क्वायर मतलब minus one into minus one, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यानी कि वन वन क्या होगा वन, तो वन प्लस क्या होगा ट्वेल्व, तो वन प्लस ट्वेल्व कितना हो जाएगा थर्टीन, ठीक है, क्या हो जाएगा थर्टीन। और अगर three tan theta minus two tan theta की वैल्यू माइनस वन ना मान करके माइनस टू मानते हैं तो three tan theta minus two tan theta की जगह क्या लिखेंगे, माइनस टू, स्क्वायर है तो स्क्वायर, तो माइनस टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा देखिए फोर हो जाएगा, minus two into minus two, minus two का स्क्वायर का मतलब क्या minus two into minus two, तो टू टू जा क्या हो जाएगा फोर, माइनस माइनस क्या होगा प्लस, यानी कि minus minus plus two two जा फोर, तो फोर मिलेगा, ठीक है। Four plus twelve, plus twelve है तो प्लस ट्वेल्व, तो फोर प्लस ट्वेल्व कितना हो जाएगा सिक्सटीन। तो माइनस में हम लोग जैसे जैसे बढ़ रहे हैं तो वैल्यू भी हम लोग को बढ़ती हुई मिल रही है, ठीक है। अगर हम लोग माइनस में बढ़ रहे हैं मतलब माइनस वन से माइनस टू में जा रहे हैं तो हम लोग को वैल्यू ज़्यादा मिलती है, ठीक है। माइनस वन से अगर माइनस टू में जा रहे हैं तो वैल्यू हम लोग को ज़्यादा मिलती है। तो वैल्यू हम लोग को सबसे कम कब मिली, जब हम लोग हम लोग three tan theta minus two tan theta की वैल्यू जब हम लोग जीरो माने तभी हम लोग को वैल्यू सबसे छोटी मिली, सबसे कम मिली। Three tan theta minus two tan theta की वैल्यू अगर हम लोग जीरो मानते हैं, जीरो मानते हैं तो जीरो का स्क्वायर जीरो होगा, तो जीरो प्लस यहाँ पे क्या है प्लस ट्वेल्व है, तो जीरो प्लस ट्वेल्व क्या हुआ ट्वेल्व, तो ट्वेल्व सबसे छोटी वैल्यू मिली। अगर वन मानते हैं तो हम लोग को थर्टीन वैल्यू मिल जाते हैं, अगर मा, मा, अगर माइनस वन मानते हैं तो हम लोग को थर्टीन मिल जाते हैं, अगर माइनस टू मानते हैं तो हम लोग को क्या मिल जाते हैं सिक्सटीन मानते हैं। तो अगर प्लस में वन लेंगे तो प्लस में अगर three tan theta minus two tan two cot theta की वैल्यू अगर प्लस में वन मानते हैं मतलब वन मानते हैं, वन मानते हैं तो वन स्क्वायर है तो वन स्क्वायर हो जाएगा, प्लस ट्वेल्व है तो ट्वेल्व हो जाएगा, तो वन स्क्वायर का वन प्लस ट्वेल्व का ट्वेल्व, तो वन प्लस ट्वेल्व थर्टीन। तो अगर हम लोग प्लस में भी मानते हैं तो भी वैल्यू हम लोग को ज़्यादा मिलती है। तो हम लोग एक ही कंडीशन पे वैल्यू कम मिलती है जब हम लोग three tan theta minus two cot theta की वैल्यू हम लोग जीरो मानते हैं, ठीक है। तो three tan theta minus two cot theta की वैल्यू हम लोग क्या करना है, हम लोग को जीरो मानना है, तो जीरो का स्क्वायर जीरो हो जाएगा, जीरो प्लस ट्वेल्व क्या होगा ट्वेल्व। तो सबसे छोटी वैल्यू हम लोग क्या मिली ट्वेल्व, यानी कि ट्वेल्व से छोटी वैल्यू हम लोग को नहीं मिली। किसकी value nine tan square theta minus four cot square theta की सबसे छोटी वैल्यू जो हम लोग को मिली क्या मिली ट्वेल्व मिली, इससे इससे छोटी वैल्यू हम लोग को नहीं मिली, ठीक है। तो nine tan square theta minus nine tan square theta plus four cot cot square theta की सबसे छोटी वैल्यू क्या हो जाएगी ट्वेल्व, ठीक है। ट्वेल्व से छोटी वैल्यू नहीं है, ठीक है। तो ठीक है, समझ में आ गया। तो आप लोगों को आंसर इस तरह से लिखना है। देखिए यहाँ पे मैंने समझाने की कोशिश किया आप लोगों को, ठीक है। आप लोगों को आंसर इस तरह इस तरह से लिखना है। यहाँ पे लिख लेते हैं, देखिए आप लोग लिख सकते हैं therefore the least Least value of nine tan square theta, nine tan square theta plus four cot square theta is twelve, ठीक है, ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। The least value of nine tan square theta, nine tan square theta plus four cot square theta is twelve, ठीक है। और आप लोगों को एक बात याद रखना है कि जब भी लीस्ट वैल्यू निकालने बोलेगा Trigonometry में तो हम लोग क्या करना है, हम लोगों को A square plus B square का सेकंड नंबर फार्मूला को, सेकंड फार्मूला को अप्लाई करना है, ठीक है। सेकंड फार्मूला क्या है, A minus B whole square plus two A B, ठीक है। इस फार्मूला को हम लोग को अप्लाई करना है, ठीक है। हम लोग इस फार्मूला को अप्लाई नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब आइए टेन नंबर के फोर नंबर मैथ को पढ़ते हैं। Let us calculate the value of sin to the power 6 alpha plus cos to the power 6 alpha plus 3 sin square alpha plus cos square alpha. तो अब आइए टेन नंबर के फोर नंबर मैथ को पढ़ते हैं। Let us calculate the value of sin to the power 6 alpha plus cos to the power 6 alpha plus 3 sin square alpha into cos square alpha. तो हम लोग क्या करना है, हम लोगों को इसकी वैल्यू कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो ये कितना नंबर मैथ है, टेन नंबर के फोर नंबर, टेन नंबर के फोर नंबर, ठीक है। क्या है, sin to the power 6 alpha plus cos to the power 6 alpha plus 3 sin square sin square alpha into cos square alpha, ठीक है। तो देखिए हम लोग लिख सकते हैं इक्वल टू, बहुत ही इजी मैथ है, हम लोग लिख सकते हैं equal to sine square to the power 6 alpha है तो हम लोग इसको लिख सकते हैं sine square alpha whole cube में, ठीक है। Sine to the power 6 alpha है तो हम लोग लिख सकते हैं sine square alpha whole cube, plus है तो plus, cos to the power 6 alpha है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं cos square alpha whole cube में plus 3 sine square plus 3 sine square alpha है तो plus 3 sine square alpha into cos square alpha है तो इंटू कॉस स्क्वायर अल्फा, ठीक है। ये जैसा हम लोग वैसा इसको हम लोगों को क्या करना है, लिख लेना है, ठीक है। और ब्रैकेट में हम लोग लिखेंगे sine square alpha plus cos square alpha. तो हम लोग इसको लिख सकते हैं कि नहीं, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि sine square theta plus cos square theta equal to क्या होता है, वन। हम लोग जानते हैं कि sine square theta, sine square theta plus cos square theta equal to क्या, वन। तो यहाँ पे थीटा की जगह अल्फा है तो हम लोग क्या लिखेंगे, sine square alpha plus cos square alpha, ठीक है। तो हम लोग अगर इसको अगर हम लोग वन से अगर गुना करेंगे तो ये जैसा है वैसा ही मिलेगा। तो इसका मतलब हम लोग यहाँ पे हम लोग sine square alpha plus cos square alpha लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग को अपने से लिखना है, ठीक है। तो इक्वल टू अब देखिए इसको हम लोग को मान लेना है ए और इसको हम लोग को मान लेना है बी, ठीक है। मतलब साइन स्क्वायर अल्फा को हम लोग को मान, मान लेना है ए और कॉस, कॉस स्क्वायर अल्फा को हम लोग को मान लेना है, मान लेना है क्या, बी। तो ये जो है ये हम लोग को A plus B whole cube के फॉर्मूला में मिल जाएगा, ठीक है। A plus B whole cube के फॉर्मूला में मिल जाएगा। A plus B whole cube का फॉर्मूला क्या होता है, A cube plus B cube plus three A B into A plus B, ठीक है। तो देखिए साइन स्क्वायर अल्फा को ए मानना है और कॉस स्क्वायर अल्फा को बी मानना है, तो A cube plus B cube plus three A B into A plus B. A plus B whole cube का फॉर्मूला क्या है, A cube plus B cube plus three A B into A plus B. तो A cube plus, plus B cube plus three A B into A plus B, ठीक है। तो ये किसका फॉर्मूला है, A plus B, A plus B whole cube का। तो ए कौन होगा, साइन स्क्वायर अल्फा, तो sine square alpha, A plus B कौन होगा, कॉस स्क्वायर अल्फा, तो cos square alpha, A plus B whole cube, ठीक है। Cube plus B cube plus three A B into A plus B, ठीक है। तो A plus B whole cube, ठीक है, मतलब ये A plus B whole cube का फॉर्मूला है, तो A plus B whole cube करना है, ठीक है। तो देखिए हम लोग क्या मिला, sine square alpha plus cos square alpha. तो हम लोग जानते हैं कि sine square theta plus cos square theta equal to क्या होता है, वन। तो साइन स्क्वायर अल्फा, थीटा की जगह अल्फा है, तो sine square alpha plus cos square alpha क्या होगा, वन, तो वन, ठीक है। क्यूब है तो क्यूब, ठीक है, तो वन का क्यूब क्या होगा, वन, तो ये हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। मतलब sine to the power six alpha plus cos to the power six alpha plus three sine square alpha into cos square alpha की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन, ठीक है। तो ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो अब आइए टेन नंबर के फाइव नंबर मैथ को पढ़ते हैं। If cosec square theta equal to two cot theta and zero degree less than theta less than ninety degree, then let us determine the value of theta. तो बोलता है कि अगर cosec square theta equal to two cot theta हो और zero degree less than theta हो और theta less than ninety, ninety degree हो, तो हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को थीटा की वैल्यू डिटरमाइन करना है, ठीक है। तो कितना नंबर, टेन नंबर के फाइव नंबर क्या है, cosec square, cosec square theta equal to cosec square theta equal to two cot theta, ठीक है। और हम लोग क्या करना है, हम लोगों को, हम लोगों को थीटा की वैल्यू डिटरमाइन करना है, ठीक है। हम लोग क्या करना है, हम लोगों को थीटा की वैल्यू डिटरमाइन करना है, ठीक है। तो देखिए हम लोग लिख सकते हैं, और हम लोग कॉसेक स्क्वायर थीटा में हम लोग लिख सकते हैं one plus cot square theta. Cosec square theta में हम लोग क्या लिख सकते हैं, one plus cot square theta. क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि cosec, cosec square theta minus cot square theta equal to क्या होता है, वन। हम लोग जानते हैं कि cosec square theta minus cot square theta equal to क्या, वन, ठीक है। तो और कॉस, और cosec square theta equal to क्या होगा, इक्वल टू वन, ये माइनस कॉट स्क्वायर थीटा को इधर लाएंगे तो प्लस कॉट स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है, तो प्लस कॉट स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो cosec square theta equal to हम लोग क्या मिल जाएगा, cosec square theta equal to हम लोग को मिल जाएगा one plus cot square theta. इस आइडेंटिटी के मदद से, मतलब इस आइडेंटिटी से हम लोगों को cosec square theta equal to क्या मिल जाएगा, one plus cot square theta. क्या मिलेगा, one plus cot square theta. तो हम लोग कॉसेक स्क्वायर थीटा के जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, one plus cot square theta. तो one plus cot square theta equal to क्या है, टू कॉट थीटा, तो टू कॉट थीटा, ठीक है। तो और one plus cot square theta, ये टू कॉट थीटा को इक्वल टू के इधर लेके आएंगे, इक्वल टू के इधर है, इक्वल टू के इधर लेके आएंगे तो प्लस में तो क्या हो जाएगा माइनस, तो minus two cot theta equal to क्या होगा जीरो, ठीक है। तो और हम लोगों को इसको थोड़ा सा अरेंज करना है, ठीक है। One minus two cot theta को पहले लिखेंगे, माइनस टू कॉट थीटा और प्लस कॉट स्क्वायर थीटा को बाद में लिखेंगे, plus cot square theta equal to क्या है जीरो, तो जीरो। और हम लोग वन को लिख सकते हैं वन स्क्वायर में माइनस, क्योंकि वन स्क्वायर क्या होगा वन ही होगा, ठीक है। तो वन को हम लोग वन स्क्वायर में लिख सकते हैं, माइनस है तो माइनस, हम लोग लिख सकते हैं टू कॉट थीटा को two into one into cot theta, ठीक है। टू कॉट थीटा को हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं two into one into cot theta, क्योंकि टू वन जब टू और कॉट थीटा को गुना करेंगे तो टू कॉट थीटा होगा, ठीक है। प्लस है तो प्लस, कॉट स्क्वायर थीटा है तो कॉट स्क्वायर थीटा, ठीक है, इक्वल टू क्या है जीरो, तो जीरो, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग क्यों लिखे, क्योंकि हम लोगों को यहाँ पे a minus b whole square का फॉर्मूला लाना है, ठीक है। A minus b whole square का फॉर्मूला क्या होता है, a square minus two a b plus b square, क्या a square minus two a b plus b square, और हम लोग को ए मानना है वन को और बी मानना है कॉट थीटा को, ठीक है। तो a square minus two a b plus b square, ठीक है। A square minus two a, a मानना है वन को, वन को ए मानना है और बी मानना है और बी मानना है कॉट थीटा को, ठीक है। तो a square minus two a b plus b square, ठीक है। तो ये किसका फॉर्मूला है, a minus b whole square का, तो ए वन हो जाएगा माइनस बी, बी क्या होगा कॉट थीटा, तो cot theta, a minus b whole square, ठीक है, A square minus two A B plus B square. तो ये किसका फॉर्मूला है, A minus B whole square का, तो A minus B whole square, ठीक है, इक्वल टू क्या है, इक्वल टू जीरो है, तो इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। तो और one minus cot theta square को हटाएंगे तो रूट ओवर हो जाएगा, रूट ओवर जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो और one minus cot theta equal to root zero का क्या होगा, जीरो, ठीक है। तो और one equal to minus cot theta को इधर लेके जाएंगे, मतलब इक्वल टू इधर है तो इसको इधर लेके जाएंगे, लेफ्ट हैंड साइड में है, राइट हैंड साइड में लेके जाएंगे तो माइनस है तो क्या हो जाएगा, प्लस, यानी कि कॉट थीटा हो जाएगा, ठीक है। प्लस तो पहले लिखना नहीं है, डायरेक्ट हम लोग क्या लिखेंगे, कॉट थीटा। तो माइनस कॉट थीटा को इक्वल टू इधर लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा, कॉट थीटा हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए वन इक्वल टू क्या आ गया, कॉट थीटा। तो हम लोग लिख सकते हैं और cot theta equal to one, one equal to cot theta है तो हम लोग लिख सकते हैं कॉट थीटा इक्वल टू वन, ठीक है। तो और कॉट थीटा, तो कॉट कितनी डिग्री की वैल्यू वन है, तो हम लोग को मालूम है कि मालूम है कि कॉट 45 डिग्री की वैल्यू क्या है, वन है। कॉट 45 डिग्री की वैल्यू क्या है, वन है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, कॉट 45 डिग्री। क्यों, क्योंकि कॉट 45 डिग्री की वैल्यू वन है, तो वन के जगह हम लोग क्या लिखेंगे, कॉट 45 डिग्री, ठीक है। तो, तो देयरफॉर थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, theta equal to 45 degree हो जाएगा। तो therefore theta equal to 45 degree, ठीक है। थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, 45 डिग्री, 45 डिग्री। तो therefore theta equal to 45 degree, ठीक है। तो ये हो जाएगा क्या, ये हो जाएगा answer. So dear students, chapter 23.1, 23.2, 23.3 complete हो गया। अगर आप लोग पिछले वीडियोस को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है Playlist का, आप लोग लिंक को क्लिक कर सकते हैं और जिस पार्ट को देखना है आप लोग देख सकते हैं। So thank you for watching, thank you for listening, have a beautiful day, tata.